रक्षा बंदन का त्योहार श्यावन मास की पूर्णिमा को होता है। रक्षा बंधन से सजी थाली अधूरी मानी जाती है। लेकिन इन सब के साथ कभी कभी ऐसा होता है कि यदि रक्षा बंधन के शुब दिन पर कोई बच्चा पैदा होता है या किसी की मृत्ट्य हो जाती है तो ऐसे में राखी का त्योहार अशुद्ध हो जाता है। और लोग त्योहार नहीं मना पाते। इस थिति को सूतक कहते हैं। लेकिन जोतिश शास्तर के भी अपने समधान और नियम है। आए जानते हैं उन नियमों के बारे में। इसके अलावा मा को कोई भी काम करने से मना किया जाता है। गरुण पुराण के अनुसार सूतक की अवधी वर्ण के हिसाब से अलग-अलग बताई गई है। हाला कि अब बच्चे का जन 12 दिन का सूतक माना जाता है। शावण मास के शुकुलपक्ष की पूर्णे माति थी आरंभ 19 अगस्त सूमवार प्राथा तीन बचकर चार मिनट पर। शावण मास के शुकुलपक्ष की पूर्णे माति थी समाथ 19 अगस्त सूमवार रात्री 11 बचकर 55 मिनट पर। इस साल रक्षा बंधन के दिन भद्रा सुभा 5 बचकर 53 मिनट से आरंभ हो जाएगी जो दोपहर एक बचकर 32 मिनट पर समाथ होगी। पंचांग के अनुसार इस साल राखी बांधने का शुमुहरत 19 अगस्त को दोपहर में एक बचकर 30 मिनट से लेकर रात्री में 9 बचकर 7 मिनट तक का रहेगा। शास्त्रों के अनुसार रक्षाबंधन के 12 दिन के भीतर यदि परिवार में किसी का जिनम हो जाए तो सुतक लग जाता है। दरसल सुतक काल के दोरान कोई भी पूजा पाठ या धार्मिक गतिविधियां नहीं की जाती है। हाला कि आप कुछ नियमों का पालन करते हैं तो सुतक काल के दोरान राखी का त्योहार मनाया जा सकता है। यदि परिवार या घर में सुतक है तो बहने भाई को राखी तो बांच सकती हैं लेकिन कुम-कुम चंदन का तिलक या आरती जैसे शुबकारे नहीं कर सकती। सुतक के दोरान पैर नहीं चुए जाते इसलिए राखी बांधने के बाद भाई या बहन को पैर नहीं चूने चाहिए बल्कि जुक कर आशिरवाद लेना चाहिए। जब पहने राखी बानते समय मंत्रों का जाप करें तो उने सिर्फ इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि मंत्र का जाप जल्दी जल्दी ना करें ये सूतक के नियमों के विरुद्ध है